Hey guys, welcome back to my another video. और दोस्तों, राजस्थान CHO रिक्रूटमेंट 2022 मतलब सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी भर्ती 2022 राजस्थान से जो लेटेस्ट अपडेट्स कल आया था 1 नवंबर 2022 को, उसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स डाले गए हैं जो मैंने भी नहीं बताए और किसी यूट्यूबर ने भी नहीं बताए, जो कि सरासर गलत किया गया है राजस्थान CHO के साथ में। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, क्या 1 साल के लिए भर्ती निकाली है? यहाँ पर मैं क्वेश्चन मार्क लगा रहा हूँ, क्या 1 साल के बाद में आपको निकाल देंगे? दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पर जब आप एंट्रेंस एग्जाम फाइट कर रहे हो, मेरी बात सुनना, एंट्रेंस एग्जाम फाइट कर रहे हो, फिर गवर्नमेंट आपको Training करा रही है 6 मंथ की सीसीएच वाली, तो यहाँ पर बताया गया है कि ड्यूरिंग Training पीरियड आपको किसी भी प्रकार का पेमेंट नहीं दिया जाएगा, मतलब आपको Training फंड नहीं दिया जाएगा, आपको Training के दौरान सैलरी नहीं दी जाएगी दोस्तों, जो कि बहुत गलत है। पिछली बार जो सीनियर बैच था, जो 2020 की भर्ती थी, उसमें तो Training फंड दिया गया है, किसी जो प्राइवेट कॉलेज है उनका बाकी है, बाकी गवर्नमेंट कॉलेज का आ चुका है। तो ऐसा मतलब वो डिस्क्रिमिनेशन क्यों, मतलब इतना गलत क्यों किया जा रहा है? चलिए देख लेते हैं पूरा, मैं आपको बता देता हूँ। मैंने क्या है उस टाइम जब लाइव डिस्कशन किया था तो वो पॉइंट मेरे से मिस हो गया था और किसी ने उसके रिगार्डिंग मेरे से पूछा भी नहीं था, लेकिन मैंने अभी रीड किया अच्छे से फिर से, तो मुझे वहाँ देखने को मिला कि ये गलत हो रहा है राजस्थान CHO के साथ में। सबसे पहली बात तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ बॉन्ड के रिगार्डिंग पॉइंट लिख लेना। पहला पॉइंट है यहाँ पर नेगेटिव कि पहले जो बॉन्ड पेपर जो आपको भरना था, जो कॉन्ट्रैक्ट का बॉन्ड पेपर जो भरते हैं 500 रुपये के स्टाम्प पेपर पे 5 साल के लिए भरना था, कितने लाख का? 5 लाख का, ठीक है। Training पीरियड में आपको किसी भी प्रकार का कोई बॉन्ड पेपर नहीं भरना था, लेकिन यहाँ पर क्या किया गया है कि यदि आप Training के दौरान आप छोड़ते हो, रिजाइन करते हो, तो आपको 75,000 रुपये पे करने पड़ेंगे दोस्तों। आप देख सकते हो यहाँ पर इसका भी अलग से आपको बॉन्ड पेपर देना पड़ेगा 500 रुपये के non, non judicial stamp paper पर, ठीक है। और यदि आप Training कंप्लीट कर लेते हो फिर आप छोड़ते हो तो आपको 5 लाख देना पड़ेगा। और पहले टाइम था वो 5 ईयर का था और अभी ओनली, ओनली 1 ईयर का है दोस्तों। पहला पॉइंट यहाँ पर ये नेगेटिव है। उसके बाद में चलते हैं अन्य शर्तों के अंदर।
ओके, मैंने जूम आउट कर लिया है। यहाँ पर दूसरा पॉइंट आप नोट करना। आप पहला पॉइंट मैंने आपको बता दिया है, सभी नर्स जीएनएम हो या बीएससी नर्सिंग अभ्यर्थियों को CHO के पद पर आवेदन के समय राजस्थान नर्सिंग काउंसिल, चलो ये ठीक है, क्वालिफिकेशन से संबंधित है, इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। दूसरे पॉइंट में आप नोट करना, सभी आयुर्वेद प्रैक्टिशनर को सेंट्रल ये भी क्वालिफिकेशन से संबंधित है, तो अपन ये पॉइंट नहीं छेड़ते हैं, अपन सीधा चलते हैं। यहाँ पर मैंने आपको कौन सा पॉइंट नोट करवाया था, दूसरा। पहला पॉइंट मैंने आपको बता दिया ना कि नेगेटिव पॉइंट क्या था, पहला वाला। अब आप दूसरा नेगेटिव पॉइंट यहाँ पर नोट करें, ठीक है। दूसरा, सूचीबद्ध अभ्यर्थी यदि सेवारत है तो उन्हें छः माह के ब्रिज कोर्स से पहले संबंधित विभाग की अनापत्ति प्रमाण पत्र, मीन्स यहाँ पर होता है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ठीक है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, तो वो यहाँ पर आपको लेके आना पड़ेगा, ठीक है, ये भी ठीक है बात। उसके बाद में आपको मैं बता दूं, यहाँ पर सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी के संविदा पद पर पूर्ण रूप से संविदा आधारित पद है तथा राज्य सरकार के निर्देशों के अनुसार यह पद केवल एक वर्ष या बढ़ी हुई अवधि या परियोजना अवधि तक होगा। संविदा के आधार पर नियुक्ति नियुक्ति संविदा अवधि समाप्त होते ही स्वतः ही समाप्त हो जाएगी। तो क्या दोस्तों आप एक साल के लिए मात्र एंट्रेंस एग्जाम फाइट कर रहे हो? क्या एक साल के लिए आप सिक्स मंथ की Training कर रहे हो, जिसमें भी आपका पचहत्तर हज़ार का बॉन्ड Training पीरियड में, और Training कंप्लीट कर ली तो आपका पाँच लाख का बॉन्ड, क्या वो एक साल के लिए किया जा रहा है? इतना छः लाख की तो रिस्क हो गई, दो साल उन्होंने बर्बाद कर दिए अपने, टू ईयर टू ईयर बर्बाद हो गए। एक साल तो ये कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रख रहे हैं और सिक्स मंथ की Training और सिक्स मंथ आपके भर्ती कंप्लीट होने में लग जाएंगे, जैसे एग्जाम का रिजल्ट वगैरह, तो दो साल अपने बर्बाद कर दिए, छः लाख का ये ये रिस्क लेना पड़ रहा है अपन को, और फिर भी आपको नौकरी से निकाल देंगे। ये किस प्रकार की भर्ती निकाली है इस बार, मेरे समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है। आप सभी CHO जो एप्लीकेंट हैं, जो फॉर्म भरना चाह रहे हैं, वो सभी एक बार राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के वहाँ पर जाकर और वहाँ धरना प्रदर्शन कीजिए, ठीक है। मैं आपको गलत सलाह नहीं दे रहा हूँ कहीं, मैं आपको पहले यहाँ पर एक डिस्क्लेमर बता देता हूँ कि कोई भी गवर्नमेंट अधिकारी, सरकारी अधिकारी जो आईएएस कैडर या आरएएस कैडर, किसी के पास ये वीडियो पहुँच जाता है, वो देखता है और फिर इसके खिलाफ वो मेरे वीडियो के खिलाफ मेरे ऊपर कार्रवाई करते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ भी गलत नहीं बता रहा हूँ, मैं उनको बता देता हूँ पहले ही। यहाँ पर हकीकत है वो हकीकत है। क्या एक आईएएस या आरएएस ऑफिसर ये दो साल की नौकरी के लिए आईएएस की प्रिपरेशन करेगा? यार मजाक बना रखा है मेडिकल डिपार्टमेंट का। दूसरा यहाँ पर तीसरा पॉइंट आप नोट करना, आप ये हो गया पहला पॉइंट, दूसरा हो गया। अब तीसरा पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, सक्षम प्राधिकारी के पास सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी के संबद्ध पदों को बढ़ाना, घटाना, निरस्त करना, प्रत्याहृत करने का अधिकार होगा। इन पदों के नियम एवं शर्तों को संशोधित करने का अधिकार होगा। भाई तुम घटा दो, बढ़ा दो, संशोधन कर दो, लेकिन ये निरस्त करने का कौन सा अधिकार है तुम्हारे पास? तुम आर एस I S बन गए तो तुम निरस्त कर दोगे भर्ती कोई। सक्षम प्राधिकारी के पास इस विज्ञापन को बिना कारण बताए, बिना पूर्व सूचना के निरस्त करने का अधिकार है। मतलब यार हद हो गई। चलो कारण बता के निरस्त करते हो फिर भी अच्छी बात, लेकिन बिना कारण बताए मतलब बिना सूचना के ही निरस्त कर दिया जाएगा। चौथा पॉइंट आप नोट करना यहाँ पर, अभ्यर्थी किसी भी राजकीय सेवा के लिए अयोग्य घोषित हुआ, घोषित किया हुआ नहीं होना चाहिए या उसे राजकीय सेवा से अनुशासन, अनुशासनात्मक आधार पर सेवा से पृथक किया हुआ नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये अच्छी बात है, उन्होंने अच्छा पॉइंट मेंशन किया है कि जो अपराधी लोग हैं उनका गवर्नमेंट सेक्टर में आना भी अच्छी बात नहीं है। ऐसे अभ्यर्थी इस भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे जिन्हें अनैतिक आचरण के किसी भी मामले में सिद्ध, दोष सिद्ध पाया गया है। ठीक है, ये भी अच्छी चीज़ है कि किसी पे पहले मुकदमा वगैरह नहीं चला हो, वो अच्छी बात है। आप अच्छा ये पॉइंट अच्छे डालें, लेकिन तीन पॉइंट तो अभी मैंने आपको क्लियर कर दिया, चौथा पॉइंट क्लियर करूंगा यहाँ पर। चयनित अभ्यर्थी को मानदेय उनके आवंटित ऐसे, ये एस एस सी नहीं है दोस्तों, ये है एस एच सी, इन्होंने गलत टाइप किया हुआ है यहाँ पर, जो भी हमारे अधिकारी साहब हैं उन्होंने गलत टाइप कर दिया है। इसका मतलब होता है सब हेल्थ सेंटर, एस डब्ल्यू सी का मतलब होता है हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर। ठीक है, तो इन्होंने गलत टाइप कर दिया है, S H C plus S W C ऐसे होता है डैश लगा के। ठीक है, तो ये गलत टाइप कर दिया उन्होंने, तो आप समझ जाना। पर कार्य ग्रहण करने के पश्चात देय होगा, मतलब यहाँ पर यह है कि आपका जो मानदेय है, मानदेय मतलब हिंदी में बोलते हैं मानदेय, इंग्लिश में सैलरी या फिर आपका पेमेंट, जो भी आप बोलना चाहो बोल सकते हो। ब्रिज कोर्स के दौरान मानदेय देय नहीं होगा। ये कौन सी बात आ गई यार, गवर्नमेंट क्यों करा रही है सिक्स मंथ का कोर्स, फिर अगर सैलरी नहीं देंगे तो, ट्रेनिंग फंड नहीं देंगे तो क्यों कराया जा रहा है? क्यों वो प्रोफेशनल डिग्री डिप्लोमा लेके वो डायरेक्ट भी तो पेशेंट देख सकते हैं, डायरेक्ट भी तो सी एच ओ बन सकते हैं। कि, किसको ज़रूरत है? गवर्नमेंट को ज़रूरत है ट्रेनिंग कराने की या कैंडिडेट को ज़रूरत है? मेरे हिसाब से तो गवर्नमेंट को ज़रूरत है, तो गवर्नमेंट को ट्रेनिंग फंड भी देना चाहिए, जैसे अदर स्टेट में दिया जा रहा है तेरह हज़ार रुपये पर मंथ ट्रेनिंग टाइम में, तो राजस्थान वालों का क्या जा रहा है, वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट से आ रहा है पैसा। चार बात आपने नोट कर ली दोस्तों। पांचवा यहाँ पर देख सकते हो आप, विज्ञापन में दर्शाई गई शर्तें और कार्य का विवरण प्रतीकात्मक है और सक्षम प्राधिकारी को कार्यक्रम के हित में हित में इसमें परिवर्तन संशोधन करने का अधिकार होगा। भैया तुम पूरे संशोधन मत करो, तुम अधिकार ही मत दो, तुम निरस्ती कर दो भर्ती, इससे अच्छा तो। ऐसे ऐसे आपने टर्म्स कंडीशंस डाल रखे हैं, 1 साल के लिए ट्रेनिंग फंड नहीं दिया जाएगा, मतलब यार मजाक बना रखा है यार। चलो कोई बात नहीं दोस्तों, मैं आपका अपना डीके सोनवाल और Janhvi Nursing Classes पे ऐसे ही अच्छे अपडेट आपके लिए लेके आते रहेंगे और आपके प्रॉपर इन्फॉर्मेशन सबसे पहले और सबसे सटीक प्रोवाइड करते रहेंगे। So I hope you get it all information and thanks for watching this video guys. फिर मिलेंगे किसी अच्छे लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में। Again thank you guys.